अपने खेल से देश और दुनिया में भारत का नाम रोशन करने वाले क्रिकेटर Gautam Gambhir ने आज बीजेपी में शामिल होकर अपनी राजनीतिक ओपनिंग की शुरुआत कर दी है। Gautam Gambhir आज बीजेपी हेड ऑफिस दिल्ली में अरुण जेटली और कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद की मौजूदगी में सदस्यता ली। बताया जा रहा है कि गौतम गंभीर नई दिल्ली लोकसभा सीट से बीजेपी के प्रत्याशी बन सकते हैं। बीजेपी में शामिल होने के बाद gautam gambhir ने कहा, मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के विजन से प्रभावित होकर बीजेपी में शामिल हुआ हूं। देश के लिए कुछ करने का मौका देने के लिए मैं बीजेपी का शुक्रगुजार हूं। पार्टी जो आदेश देगी उसका पालन करूंगा। इस दौरान अरुण जेटली ने कहा कि गौतम गंभीर के पार्टी में आने से बीजेपी को फायदा होगा, संगठन मजबूत होगा, वहीं पार्टी कार्यकर्ताओं के रूप में प्रचार भी करेंगे। चुनाव लड़ने के सवाल पर जेटली ने कहा कि इसका फैसला चुनाव अभियान समिति करेगी। अरुण जेटली ने नवजोत सिंह सिद्धू का बिना नाम लिए कहा, हमारे पास अनुभव है कि कैसे एक क्रिकेटर अचानक पाकिस्तान के प्रति सहानुभूति रखने वाला बन गया। कम से कम गौतम गंभीर का ऐसा कोई पुराना इतिहास नहीं है। उधर कांग्रेस के नेता और राहुल गांधी के बेहद करीबी सैम पित्रोदा के एक बयान पर अरुण जेटली ने जवाब दिया। दरअसल सैम पित्रोदा ने आज कहा था कि जो एयर स्ट्राइक हुई है उसका सबूत भारत सरकार को देना चाहिए और किसी एक की गलती के लिए पूरे देश को यानी पूरे पाकिस्तान को दोषी नहीं ठहरा सकते। उस पर अरुण जेटली ने जवाब देते हुए कहा कि ये दुर्भाग्यपूर्ण है, जो लोग इस देश को समझते नहीं हैं वही इस तरह का बयान दे सकते हैं। 26/11 के वक्त ही आतंकवाद की लड़ाई शुरू हो जानी चाहिए थी। पहले से हम आतंकवाद को झुझकते रहे हैं। मोदी सरकार ने फैसला किया है कि आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ी जाएगी। हमने फैसला किया कि जहां से आतंकवाद की शुरुआत हो रही है वहां जाकर हम खत्म कर सकते हैं। हमने 2 अटैक किए जो सफल रहा। अरुण जेटली ने कहा कि मैच को फ्रंट फुट पर खेलकर जीता जाता है। गुरु अगर ऐसा हो तो शिष्य कैसा होगा, इसी को देश आज झेलना पड़ रहा है।